सारे के सारे नौ लाख अभ्यर्थियों का मात्र एक ही सवाल है, मात्र एक ही सवाल है कि कब यहाँ पे सुधार होगा, सुधार कब होगा? क्योंकि हम लोग जब एग्जाम देने जाते हैं, जब सेंटर के अंदर जाते हैं तो हमसे जूता खुलवा लिया जाता है, हमको बोला जाता है कि अंदर पेन लेकर के नहीं जाना है, वहां पे जैमर लगवाया जाता है। लेकिन जब परीक्षा देकर के बाहर हम लोग आते हैं तो पता चलता है कि पेपर ही लीक हो गया। क्या तमाशा चल रहा है, मजाक चल रहा है, पता नहीं चल रहा है। यहाँ पे cgl 3 का दोस्तों, यहाँ पे फर्स्ट शिफ्ट का और सेकेंड शिफ्ट का भी दोस्तों सुनने में आ रहा है कि यहाँ पे पेपर लीक हो गया है। तो इसको लेकर के दोस्तों EOU की जांच चल रही है, लेकिन दोस्तों लोगों में संतुष्टि नहीं हो रही है। लोग बोल रहे हैं कि यहाँ पे लिपापोती करने से नहीं होगा, यहाँ पे जांच वांच करने से। देखिए ये पूरी तरह से लोगों का कहना है कि ये पेपर लीक हो चुका है, अब यहाँ पे कोई दूसरे तरीके से कार्रवाई हो। युवा यहाँ पे पूरी तरह से हताश हो रहे हैं बिहार में। देखिए इससे पहले तो हम लोगों को लग रहा था ना कि bssc सरस्वती वाला जब हुआ था मैटर तो अब सब कुछ सुधर जाएगा, क्योंकि यहाँ पे पूरी तरह से कड़ाई हो गया था कि भाई बिहार में सब ये सब धर पकड़ चल रहा है तो अब पूरी तरह से कड़ाई के साथ परीक्षा होगा भविष्य में। लेकिन ये क्या हो गया, यहाँ पे तो सेंटर पे लोग यहाँ पे जाकर के एग्जाम सेंटर पे अंदर में परीक्षा दे रहे हैं और बाहर में तमाशा चल रहा है कि व्हाट्सएप पर वायरल पे वायरल चल रहा है। तो ये सब लोगों को अब बर्दाश्त नहीं हो रहा है। लोग जानना चाहते हैं कि किस तरह से आयोग यहाँ पे काम कर रहा है भाई, यहाँ पे कैसे, कहाँ पे लूप होल, लूप होल कहाँ पे, अ, छोड़ा जा रहा है, लोग कैसे कर ले पा रहे हैं। कोई कह रहा है कि केवल पांच मिनट पहले वायरल हुआ है, कोई कह रहा है कि आधा घंटा पहले वायरल हुआ है। अरे दो मिनट पहले भी वायरल होता है ना तो उसको वायरल ही माना जाएगा, क्योंकि दो मिनट में काम करने वाला अपना खेला खेल जाता है। तो ये सब देखिए, ये सब गलत बात है। अब लोगों का एक ही मांग है कि हमको सीरियस यहाँ पे जांच चाहिए, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कट ऑफ हाई जाने का यही कारण हो जाता है। थोड़ा सा देखिए पेपर इधर उधर लीक हो जाता है तो कट ऑफ यहाँ पे हाई चला जाता है। तो यहाँ पे जल्द से जल्द इस पर एक्शन लेकर के, खैर अभी तो जांच चल रहा है, जांच के दायरे में है पूरा का पूरा जो ये bssc cgl 3 का जो कल वाला जो मैटर है वो पूरी तरह से जांच के दायरे में है। लेकिन लोग देखिए यहाँ पे सतर्क हो गए हैं। लोगों का कहना है कि कोई ना कोई और भी मैटर हो सकता है, दाल में काला नहीं है, पूरा दाल ही काला है। अब, अब यहाँ पे लोग सवाल कर रहे हैं कि हम लोग जो चार चार साल आंख फोड़ करके पटना, इलाहाबाद, बनारस और दिल्ली पढ़ रहे हैं, इसीलिए पढ़ रहे हैं कि लास्ट में जाकर के हमारी जगह कोई और छीन ले। तो इसीलिए लोग आवाज उठा रहे हैं कि ये सब अब बर्दाश्त नहीं होगा, कोई ना कोई एक्शन ले, क्योंकि युवा यहाँ पे रात दिन परिश्रम करके अपना घर द्वार छोड़ करके यहाँ पे हजारों लाखों बर्बाद करके अपने भविष्य को लेकर के ला-, रात दिन सोचता रहता है कि क्या होगा क्या नहीं होगा, और लास्ट में क्या होता है।